कई बार आपने Safed matar की चाट, रगड़ा चाट रेसिपी खाई होगी, लेकिन आज मैं आपको Safed matar ki sabji की रेसिपी बताने वाली हूँ। अगर इससे पहले कभी नहीं बनाई है तो एक बार ज़रूर बनाइएगा। तो सबसे पहले आपको सफ़ेद मटर का इस्तेमाल करना है। ये देखिए, Safed matar को क्या किया है, दो सीटी आने तक इसे आपको अच्छी तरह से पका लेना है। सबसे पहले चार से पाँच घंटे इसे अच्छी तरह से भिगोना है। उसके बाद दो सीटी लगा के इसे अच्छी तरह से पका लेना है, थोड़ा सा सोडा डाल के। अगर सोडा इस्तेमाल नहीं कर रहे तो चार सीटी में ये अच्छी तरह से कुक हो जाएगी और Safed matar पक के तैयार हो जाएंगे। इसमें मैंने नमक डाला है और थोड़ा सा आलू भी अच्छी तरह से डाल दिया था और हल्दी डाल दिया था। उसके बाद एक कढ़ाई लेनी है। कढ़ाई में मैंने डाल दिया है तेल। लगभग मेरे पास डेढ़ सौ ग्राम Safed matar का इस्तेमाल किया है और एक बड़ी साइज़ की मैंने प्याज कट करके डाल दी है। ये देखिए, प्याज को अच्छी तरह से क्या करना है, भून लेना है। मसाले में प्याज जितनी अच्छी तरीके से भूनेंगे उतना इसका टेस्ट बढ़ जाएगा। तो ये देखिए, जितने भी एक्स्ट्रा पानी है प्याज के वो आपको सुखा लेने पड़ेंगे। उसके बाद मैंने इस्तेमाल किया है अदरक का। जी हाँ दोस्तों, दो चम्मच घिस के आपको अदरक का इस्तेमाल करना है, दो बड़े साइज़ की टमाटर का इस्तेमाल करना है। बहुत ही चटकारेदार और बिल्कुल ही टेस्टी वाली रेसिपी बनती है। अगर कभी नहीं बनाए हैं इस तरह की Safed matar ki sabji तो एक बार ज़रूर बनाइएगा। और हाँ, एक रेसिपी और मैं सरप्राइज देने वाली हूँ। इस रेसिपी से आप दो रेसिपी बना सकते हैं और इस रक्षाबंधन आराम से एंजॉय कर सकते हैं। जो घर में मिल जाते हैं। और आधा से भी आधा मैंने डाल दिए हैं काली मिर्च का पाउडर। फिर आपको डालना है लाल मिर्च का पाउडर, ये भी मैंने आधा चम्मच के करीब लिया है और एक चम्मच थोड़े से कम होंगे मेरे लिए हैं जीरा के पाउडर। और ये देखिए, एक चम्मच से थोड़े से कम धनिया के पाउडर। और सभी मसालों को आपको अच्छी तरह से भून लेना है। और एक ख़ास मसाला मैं डालने वाली हूँ जिससे इसका जो टेस्ट है ना बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाएगा। ये तो हो गए नॉर्मल मसाले। अब चलिए वो मसाला मैं दिखाने वाली हूँ। तो एक चम्मच आपको डाल देने हैं, ये देखिए काबली चने के जो चाट बनते हैं ना उसके मसाले डाल देना है। नहीं है काबली चने वाले चाट के मसाले या पंजाबी छोले वाले मसाले तो आप कोई भी स्पेशल मसाला डाल सकते हैं, जैसे चिकन मसाला हो गया, मटन के मसाले हो गए, हो गए या फिर राजमा मसाले हो गए, कोई भी मसाला आप ले सकते हैं या फिर चाहे पैकेट वाला भी इस्तेमाल कर सकते हैं।
दाल मखनी के मसाले।
और फिर मैंने हरी मिर्च को कट करके डाला है, बहुत ही अच्छा सा टेस्ट आता है। और फिर इसे कलर सा अच्छा सा बिल्कुल ही अच्छा सा दिखे उसके लिए मैंने काश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर डाल दिया, लगभग डेढ़ चम्मच के करीब मैंने डाला है। इससे क्या हो जाएंगे, सब्जी में एक अलग सी जो लुक होती है ना बहुत ही ज़बरदस्त आती है और बिल्कुल ही टेस्टी भी लगती है। ये देखिए, मसाले को आपको भूनना ज़रूरी है, मसाले को अच्छी तरह से भूनना है। टमाटर भी गल जाने चाहिए, प्याज भी अच्छी तरह से पक जाने चाहिए। ये देखिए, बहुत ही ज़रूरी है भूनना। और हाँ, अभी तक अगर मेरी रेसिपी को आप देख रहे हैं और सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और इस चैनल को लाइक भी कर सकते हैं। बहुत सारे आपने रेसिपी डाले होंगे मेरे चैनल में, देखे होंगे, लेकिन अगर इस तरीके की रेसिपी आपको बिल्कुल ही डिफरेंट साइज की पसंद है तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। और ये देखिए, मैंने मटर को भी डाल दिया है। अब कुछ भी मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है और इसमें फिर आपको हल्का सा पानी डाल देना है। जितनी आपको ग्रेवी रखनी है ना उसके अनुसार पानी डालना है। और ये देखिए, ये मटर की रेसिपी है तो थोड़े से गाढ़ी होते हैं, तो आपको ग्रेवी थोड़ी सी अगर पतली अगर रखेंगे ना तो मीडियम साइज़ के बनेंगे, तो आपको ये बात का ध्यान रखना है। और पानी अच्छी तरह से डाल के इसे अच्छी तरह से उबलने के लिए छोड़ देना है। उबलेंगे जैसे जैसे इसका जो टेक्सचर है बहुत ही अच्छा हो जाएगा। और ये देखिए उबलने के लिए मैंने छोड़ दिया है पाँच से सात मिनट, उसके बाद मैंने डाल दिया है गरम मसाला। जी हाँ दोस्तों, गरम मसाले से इसका जो टेस्ट है ना बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाता है और सब्जी आपकी लगभग बन के तैयार हो जाएगी। लेकिन रुकिए, अभी इसे आपको स्किप नहीं करना है क्योंकि इससे मैं एक और ख़ास रेसिपी बताने वाली हूँ। आप दोनों तरीके से इस्तेमाल कर सकते हैं, तो कैसे करना है आप चलिए मैं वो दिखाने वाली हूँ। तो ये हो गई सब्जी की रेसिपी। अब आपको क्या करना है, थोड़े से चटकारेदार रेसिपी आपको खानी है तो आप जैसे काबुली चने के चाट होते हैं ना, बस उसी का इस्तेमाल करने वाले हैं। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, चलिए मैं वो दिखाने वाली हूँ। तो ये देखिए बारीक वाले सेव डाल दिए मैंने, धनिया पत्ती डाल दी है, टमाटर डाल दिए हैं, प्याज छोटे-छोटे आकार में आपको कट करके डालना है और इसे टेस्ट बढ़ाने के लिए आपको डाल देने हैं इमली के, ये देखिए जूस होते हैं ना, बस इमली को अच्छी तरह से भिगोना है, उसका इस्तेमाल करना है। टू इन वन मज़ा है। इस रक्षाबंधन अगर आपने कभी इस तरह की रेसिपी नहीं खाई है या फिर अगर आपके बहुत सारे सब्जी बना लिए हैं तो इस तरह आप एंजॉय कर सकते हैं।